Hello everyone, मेरे चैनल जोती प्रकाश में आपका स्वागत है तो आज का मेरा वीडियो है दशा माता के वरत की विधी क्या है दशा माता या संपदा माता दोनों का वरत एक ही तरह से किया जाता है दोनों के वरत में डोरा लिया जाता है पर दू कुछ स्थानों पर इने संपदा माता या सापदा माता बोला जाता है कुछ स्थानों पर इने दशा माता बोला जाता है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं संपदा माता का डोरा कैसे लिया जाता है संपदा माता या सापदा माता का डोरा जिस दिन होली का दहन होता है उससे अगले दिन लिया जाता है यानि कि दूलेडी वाले दिन आप उसे कभी भी ले सकते हैं दिन में आप उस डोरे को कभी भी ले सकते हैं अब डोरा बनाना कैसे होता है डोरा बनाने के लिए सबसे पहले आपको कच्चा सूत लेना होता है कच्चा सूत एक धागा होता है जो कि पूजा वाली दुकान पर आराम से मिल जाता है कच्चा सूत जो सिंगल धागा होता है उसे हमें और 15 बार लेना होता है ताकि वो 16 तार का धागा बन जाए सोला तार को हम एक साथ मिलाएंगे और फिर उसमें सापदा माता का यदि आप डोरा ले रहे हैं तो सोला गाठे लगती है सोला धागे लिए जाते हैं और सोला ही उसमें गाठे लगती है यह होता है सापदा माता का डोरा आप इसे दिन में कभी भी ले सकते हैं दूनेडी वाले दिन इसको लेने की विधी है कि आपको पहले एक कलश लेना होता है कलश के साथ आपको जो नई नई फलिया पकर आती है जोगी जोगी हमें फलिया लेनी होती है यदि एवेलेबल हो तो otherwise आप जो मार्कीर से जोग मिलते हैं उनके दाने भी ले सकते हैं फलिया मिलती है तो और अच्छा होता है तो हम सोले दाने जोग के हाथ में लेकर सापता माता की कहानी सुनते हैं उससे पहले हमें डोरा बनाना होता है मैंने दोरा बताया सोले धागे का होता है उसमें सोला गाट लगा के उस धागे को हमें हल्दी से रंगना होता है हल्दी से रंगने के लिए हमें सबसे पहले थोड़ी सी कटोरी में हल्दी और पानी का पेस्ट बनाना होता है उस पानी के पेस्ट में हल्दी के पेस्ट में हम उसे रंग लेते हैं पीले कलर से यह बहुत ही शुब होता है हल्दी हर शुब कारे में यूज होती है इसलिए हम उसे हल्दी में रंग लेते हैं उसके पश्चात हम एक पानी का कलश लेते हैं और स्वास्तिक बनाते हैं आप स की पूजा करेंगे और फिर आप सापदा माता की कहानी सुनेंगे कहानी का वीडियो मैं अभी नहीं बना रहे हूं क्योंकि कहानी सुनाओंगी तो काफी लंबा हो जाएगा सापदा माता के जो डोरे की कहानी होती है उसमें नल और दम्यंती की कहानी सुनी जाती है इसके उरकिंग है या बहर आपको जाना होता है काम से तो आप इस डोरे को और जो ये जो के दाने होते हैं एक डिबली में उठा के रख सकते हैं और जब ये अभी चैतर का महीना चल रहा होता है क्योंकि जो दूलेंडी होती है उस दिन से चैतर का महीना स्टार्ट हो जाता है और फिर जो अगला महीना आता है पूर नीमा के बाद जो महीना शुरू हो जाएगा वो वैशाक का महीना होता है तो वैशाक के महीने में किसी भ प्रिक्ष में रख सकते हैं या फिर आप मिट्टी में अपने गमले में दबा भी सकते हैं साथ ही जोके जो दाने हैं उन्हें पानी के साथ आप तुलसी में या किसी पौदे में दे सकते हैं तो ये तरीका होता है सापदा माता का डोरा लेने का यदि आप एक बार सापदा मा दिस फुलेंदी पर जिस तरह से संप्दा माता कड़ोर लिया जाता है पूझा करते हैं तो हमें डोरा बनाना होता है और 10 दिन तक लगातार पूंजा करनी होती है और दस्वी के दिन जिस दिन दस्वा दिन होता है होली के बाद यानि दूलेंडी से पहला दिन काउंट करते हैं और दश्वी तिति को जब दशा माता का वरत आता है उस दिन इस धागे को पूझ कर अपने गले में धारन किया जाता है यदि धारन किया जाए तो अधर्वाइ फिर से दशा माता का जब वरत आता है तो हम इसे विसरजित करते हैं उसी तरह से जैसे मैंने अभी बताया और फिर नया डोरा लेते हैं अब इसकी विधी क्या है डोरा लेने की दशा माता का डोरा दो प्रकार से लिया जाता है एक तो आप दस दिन तक उजा करते हैं तो आपको दूलैंडी से ये शुरू करना होता है कई महिलाएं 10 वे दिन वृत रखती है और फिर उसका धागा लेती है दोनों ही विधी मैं आपको बताती हूं तो सबसे पहले जो महिलाएं दूलेंडी से इसे शुरू करती हैं उनके लिए बताती हूँ दिवार पर सबसे पहले स्वास्तिक बनाया जाता है सिंदूर से उसके बाद सिंदूर से ही दस बिंदिया रखी जाती है उसके बाद आपको एक जल का लोटा लेना होता है और साथ में ही आपको डोरा बनाना होता है जिस तरह से संपता माता का डोरा सोले धागे का होता है और सोले गाठो का होता है उसी तरह से दशा माता का धागा दस गाठो का होता है और दस धागे का बनाया जाता है तो उसे बनाकर उसी तरह से आपको हल्दी में विगोकर रंगना है उसे और फिर धागे की और सबसे पहले स्वास्तिक की पूजा की जाती है क्योंकि जो स्वास्तिक होता है वो गनेश जी का स्वरूप होता है हम कोई भी पूजा गनेश जी से ही शुरू करते हैं उसके बाद इन बिंदियों की पुजा होती है और डोरे की पुजा करने के साथ ही आपको कहानिया सुननी होती है कहानियों की पुस्तक एक आती है आप वो खरीद सकते हैं otherwise आप मोबाइल से भी सुन सकते हैं तो 10 दिन तक रोज लगातार कहानी सुननी होती है जब 10 दिन तक रोज लगातार कहानी सुनते हैं तो महिलाई उपवास रखती है और एक समय भूजन करती है एक समय में जो आप अन खाएंगे उसमें नमक नहीं खाया जाता है और एक ही प्रकार का अन खाया जाता है जैसे कि आप गेहूं से बना कुछ खा रहे हैं तो 10 दिन तक उसी से ही आप अपना उपवास खोलेंगे जैसे कि आप गेहूं के पुए बना सकते हैं हलवा बना सकते हैं यही करम 10 दिन तक चलता है दसवे दिन महिलाई जब वरत रखती हैं तो वे मंदिर जाती हैं और पीपल के वरिक्षी पूजा करती हैं और पीपल पर सूत लपेटती हैं कच्चा सूत जिससे आपने डोरा बनाया है उसी सूत से दस बार लपेटते हुए परिक्रमा करती हैं यानि कि दस चक्कर आपको लगाने होते हैं और सूत लपेटना होता है ये इसका पहला तरीका ह दूसरा तरीका है कि यदि कई महिलाएं ऐसा करती है कि वे दस्वे दिन ही वरत रखती है और दस्वे दिन ही दशामाता का डोरा लेती है उसके लिए वे सुबह सुबह मंदिर जाती है और पीपल के वरिक्षी पूजा उस दिन होती है तो यह जो मैंने आपको बिंदिया बता के ही डोरा बनाया जाता है दस धागे का और उसमें दस गाठे लगाई जाती है यदि आप धागे को गले में धारन करना चाहते हैं तो धागा थोड़ा सा बढ़ा ले उसी अकॉर्डिंग की गाठे लगाने से फिर वो छोटा हो जाएगा तो उतने ही लंबाई कले परन्तु यदि आप धागे को किसी डिब्बी में रखना चाहती है एक साल के लिए तो आप छोटा धागा भी ले सकते हैं वहीं पर फीपल के विरिक्ष के नीचे धागा बनाया जाता है उसके बाद धागे की पूझा करके उसी विरिक्ष के नीचे आपको कहानी सुननी होती है दश खाली करके नहीं आते हैं और जलका छिड़का हम अपने दर्वाजे पर करते हैं और दर्वाजे पर आकर वापस स्वास्तिक बनाया जाता है जब आप मंदिर से आ रहे हो तो पीपल के विरिक्ष के नीचे खड़े होकर आपको प्रातना जरूर करनी चाहिए क्योंकि दशा माता का व्रत और संपदा माता का जो व्रत होता है घर की स्थिती को सुधारने के लिए होता है घर की दशा को सुधारने के लिए होता है हमें उस व्रिक्ष के नीचे खड़े होकर प्रातना करनी चाहिए कि हे भगवान हमारे घर की दशा को सुधार ये हे माता हमारे घर की दर्शा को सुधार ये यदि आपकी दर्शा अल्रेडी अच्छी है तो हमारे इस दर्शा को अच्छे से बनाई रखिएगा हमारे घर में संपन्दता लाईएगा इसी के लिए वरत किया जाता है घर पर आएं तो घर के बेन डर्वाजे पर स्वास्तिक बनाया जाता है उसके पहले आपको बाएना निकालना होता है जिसे आप अपनी सास को अपनी जिठानी को या पड़िताइन को दे सकते हैं तो उसमें दस सिक्के रखे जाते हैं दक्षिना के लिए और माल लीजे आपने पूए बनाए हैं मीठे तो दस पूए आप निकालेंगे दस सिक्के के और आप श्वैम भी भोजन कर सकते हैं जो यह डोरा बनाया जाता है इस डोरे को हम उठा के रुठा के रख लेते हैं या गले धारन कर लेते हैं यह कुखा कर लेते हैं तो इस तरह से आप दशा माता का डोरा ले सकते हैं आप चाहें तो दस दिन पूजा करके डोरा ले सकते हैं या आप चाहें तो दसवे दिन भी व्रत करके डोरा ले सकते हैं यदि एक बार आप डोरा लेते हैं तो फिर इस नियम को हमें पूरी उम्रों निभाना होता है कोई मजबूरी हो तो ही इसका उध्यापन करें otherwise इसका उध्यापन नहीं होता है बाकी आपके यहाँ पर इस व्रत को जिस तरह से करते हैं आपको उसी तरह से करना चाहिए नया नियम लेने से पहले सोच लेना चाहिए कि हम आगे उस नियम को पूरा कर पाएंगे निभा पाएंगे क्योंकि जिस तरह से हम पहली बार करते हैं हमें हर साल उसी तरह से करना होता है तो ये मैंने आपके साथ शेयर की दशा माता और संपदा माता के डोरे की विधी तो आपको दशा माता और संपदा माता के वरत की जानकारी कैसी लगी जरूर बताईएगा और इसी तरह के वीडियों उसके लिए मेरे चैनल पर बने रहे तब तक के लिए